Assalamu alaikum, I am Shifa Batool from Golden 8 of AIIMS Secondary School Handwara. Today my topic is preposition. In, on और at. ये तीन चीज़ें कहाँ पे यूज़ होती है मैं आपको बताऊँगी। आप सिंपली याद रखो इन का मीनिंग है वॉल्यूम और एरिया। जब हम किसी चीज़ के अंदर की बात करते हैं या हम उस चीज़ की एरिया या वॉल्यूम की बात करते हैं तो हम वहाँ पे जो प्रीपोजिशन यूज़ करते हैं वो होता है हमारा इन। अब जब हम किसी चीज़ की सरफेस की बात करते हैं, ऊपर की चीज़ की बात करते हैं, तो उस टाइम जो प्रीपोजिशन लगता है वो होता है ऑन। और जब ना ही तो मुझे एरिया से कोई मतलब होता है, ना ही तो सरफेस से कोई मतलब होता है, उस टाइम वो चीज़ मेरे लिए सिर्फ एक पॉइंट होता है, तो उस टाइम मैं जो प्रीपोजिशन यूज़ करती हूँ वो होता है एट। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स मैं दिखाऊंगी। Example first, there are kites dash the sky. कुछ काइट्स है जो कि स्काई में है, मीन्स वो एक एरिया को कवर कर रहे हैं। जब वो एरिया को कवर कर रहे हैं तो मतलब है कि एरिया को जो कवर करता है उस टाइम जो प्रीपोजिशन लगता है वो होता है इन। हो गया first example. Second example, the book is dash the table. कोई बुक जो है वो टेबल पे रखी है, मीन्स कि सरफेस पे रखी है। जब कोई चीज़ सरफेस पे रखते हैं तो उस टाइम जो प्रीपोजिशन यूज होता है वो हमारा ऑन होता है। हो गई दो चीज़ें। I met Aliza dash party. मैं अलीजा से मिली एक पार्टी में, मीन्स दैट पार्टी मेरे लिए एक पॉइंट है, सिर्फ एक पॉइंट है। तो जब पॉइंट की बात होती है तो उस टाइम जो प्रीपोजिशन यूज होता है वो होता है एट। अब एक थोड़ा लॉजिक की बात करते हैं, सिंपल सा लॉजिक है। हमने मैथ्स में भी देखा होगा, पढ़ा होगा कि एरिया जो है वो बड़ा होता है सरफेस से, सरफेस जो है वो <clears throat> छोट बड़ा होता है पॉइंट से। दैट मीन्स पॉइंट सबसे छोटा, उससे थोड़ा बड़ा सरफेस और उससे बड़ा एरिया। तो क्या मैं ये कह सकती हूँ कि इन हम बड़ी चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं, ऑन हम उससे थोड़ी छोटी चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं और एट हम उससे थोड़ी चीज थोड़ी छोटी चीज़ों के साथ यूज़ करते हैं। तो सबसे छोटा क्या है? एट है। तो एट के यहाँ से सबसे छोटा इनमें से क्या है? टाइम है। तो टाइम के साथ क्या लगता है? एट लगता है। टाइम के साथ एट लगता है क्योंकि टाइम जो है सबसे छोटा है और टाइम जो है सबसे छोटा है, एट जो है इनमें से सबसे छोटा है। तो एक example, she will reach dash P M. तो एक पर्टिकुलर टाइम की बात कर रहे हैं तो टाइम के साथ क्या आता है? एट आता है।
तो डेज के साथ, डे के साथ क्या आता है? थोड़ा ऑन आता है, क्योंकि एट से थोड़ा सा बड़ा ऑन है और टाइम से थोड़ा सा बड़ा डे है, तो डेज के साथ याद रखिएगा हमेशा ऑन आता है। They will come on Sunday. अब ऑन से थोड़ा सा बड़ा क्या है? इन है, और डेज से थोड़ा सा बड़ा क्या है? मंथ है। मंथ में thirty two thirty one days होते हैं। तो जो है exams will start dash January, exams will start in January. और इनसे बड़ा तो हमारे पास है नहीं कुछ, यहाँ पे मंथ से बड़ा ईयर है, इनसे तो बड़ा हमारे पास कुछ है ही नहीं। तो यहाँ पे जो है प्रीपोजिशन ईयर के साथ भी हम इन यूज करते हैं। India got independence in 1947। यहाँ पे जो है मैं एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट बोलूँगी, या ज़रूर यहाँ पे एक बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि हमारे एग्जाम्स में भी बहुत टाइम पे आया होगा, टुडे, टुमारो, यस्टरडे, इन सब चीज़ों के साथ जो है कोई भी प्रीपोजिशन यूज़ नहीं होता। मतलब कि ना ही तो इनके साथ इन यूज़ होता है, ना ही ऑन यूज़ होता है और ना ही एट यूज़ होता है। I will come on today नहीं होगा, I will come today, मैं आज आ जाऊंगी। I will come on next Sunday नहीं होगा, I will come next Sunday होगा। Thank you.